नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से welcome है आप सभी का हमारे YouTube channel AwesomeKnowledge में। दोस्तों, जब भी क्रिकेट का नाम आता है तब इसमें वेस्ट इंडीज़ का नाम भी ज़रूर आता है। दोस्तों, इंडिया की टीम की तरह वेस्ट इंडीज़ की टीम भी काफ़ी अच्छी है और वो क्रिकेट में कई बार वर्ल्ड कप भी जीत चुके हैं। लेकिन ऐसे में आप सभी को ये लगता होगा कि वेस्ट इंडीज़ एक देश है, लेकिन अगर आपसे मैं कहूँ कि वेस्ट इंडीज़ एक देश नहीं है तो जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना कि वेस्ट इंडीज़ एक देश नहीं है। मैं आपको बता दूं कि दरअसल ये क्रिकेट खेलने वाले देशों का समूह है और इस समूह को Caribbean कहते हैं। और Caribbean समूह में 28 देश और प्रांत आते हैं और इनमें से 15 देश और 15 प्रांतों से मिलकर खिलाड़ियों की टीम बनती है। दोस्तों, Caribbean क्षेत्र अटलांटिक महासागर में मौजूद एक द्वीप का समूह है और ये द्वीप समूह 4020 किलोमीटर लंबा और 257 किलोमीटर चौड़ा है और इसमें 7000 से ज़्यादा द्वीप मौजूद है। दोस्तों, आप में से अधिकतर लोगों ने Chris Gayle का नाम तो सुना ही होगा। दोस्तों, आपको बता दें कि Chris Gayle जमैका द्वीप के रहने वाले हैं और इसी तरह वेस्ट इंडीज़ की सभी टीम के खिलाड़ी किसी न किसी द्वीप या किसी न किसी प्रांत से संबंध रखते हैं। और दोस्तों, ऐसे में सवाल ये आता है कि इन द्वीप समूह का नाम Caribbean ही क्यों पड़ा? तो दोस्तों, ऐसा इसलिए कि यहाँ पर एक कैरिब नाम की जनजाति रहती है और इन्हीं के नाम के ऊपर इस द्वीप का नाम Caribbean द्वीप पड़ा। दोस्तों, आपको एक बात जानकर हैरानी होगी कि इस जनजाति के लोग आदमखोर यानी कि नरभक्षी थे और ये लोग जानवरों के साथ साथ इंसानों का मांस भी खाते थे। दोस्तों, Caribbean द्वीप समूह का सबसे बड़ा देश क्यूबा है, जो कि बहुत बड़े क्षेत्र में फैला हुआ है, जबकि सबसे छोटा देश नेबिस और सेंट किट्स है और ये सिर्फ 261 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। वैसे एक बात तो आप जानते होंगे कि क्रिकेट मैच शुरू होने से पहले दोनों ही देशों का राष्ट्रगीत गाया जाता है, लेकिन क्योंकि वेस्ट इंडीज़ कोई देश नहीं है, इसी वजह से इसका कोई राष्ट्रगीत भी नहीं है और इसी वजह से वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ी मैच शुरू होने से पहले राष्ट्रगीत नहीं गाते, बल्कि ये वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ी एक क्रिकेट एंथम गाते हैं। और साथ ही साथ आपको बता दूं कि वेस्ट इंडीज़ का झंडा एक क्रिकेट फ्लैग ही है। दोस्तों, क्या आपको इसके बारे में पहले से ही पता था? अगर हाँ तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको Caribbean देशों से जुड़ी ये जानकारी पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और इस तरह के वीडियोस आगे भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। And thanks for watching.